हेलो एवरीवन, डियर स्टूडेंट, आज की क्लास में बेटा हम चैप्टर नंबर टू लिहासा की ओर के प्रश्न उत्तर करेंगे, ठीक है? क्वेश्चन के आंसर मैं आपको समझाऊँगी, फिर इसकी पीडीएफ आपको सेंड कर दूँगी, ठीक है बेटा? Question number first first question है अपना, थोड़ला के पहले के आखिरी गाँव पहुँचने पर भिखमंगे के वेश में होने के बावजूद लेखक को ठहरने के लिए उचित स्थान मिला, जबकि दूसरी यात्रा के समय भद्र वेश में भी उन्हें उचित स्थान नहीं दिला सका। क्यों? देखिए क्वेश्चन है <clears throat> कि जब पहले लेखक, जब लेखक को तिब्बत में जाने की अनुमति नहीं थी, उन्नीस सौ उनतीस तीस की बात थी, उस समय लेखक छद्म वेश में गया, अर्थात अपने वास्तविक वेश को छुपाकर, पहचान को छुपाकर भिखमंगे का वेश बनाकर गया। जब भिखमंगे के वेश में गया था तो वहाँ लेखक को ठहरने के लिए उचित स्थान मिला, जबकि दूसरी बार यात्रा के समय भद्रवेश में भी उन्हें उचित स्थान नहीं मिला। क्यों? क्या कारण था? देखिए <clears throat> नंबर वन पॉइंट, भिखमंगे के वेश में यात्रा करते समय लेखक के साथ सुमति था। वहाँ गाँव में सुमति के जान पहचान के लोग थे, इस कारण उन्हें ठहरने के लिए अच्छी जगह मिल गई थी। जब लेखक पहली बार <clears throat> तिब्बत गया तब उसके साथ भिखमंगे का वेश में गया था। साथ में कौन गया था? सुमति। सुमति के वहाँ जान पहचान के बहुत से यजमान थे, तब इन्हें ठहरने के लिए अच्छी जगह दी गई। लेकिन जब दूसरी बार लेख दूसरी बार जब लेखक बता रहा है कि दूसरी बार जब हम भद्रवेश में घोड़े पर सवार होकर सूट बूट पहन कर गए तो वहाँ कब पहुँचे? शाम के समय पहुँचे। और शाम के समय वहाँ के लोग अक्सर क्या है, छड़ छड़ एक नशीला पदार्थ होता है जिसे पीकर नशे में अपना होश हवास खो देते थे। अक्सर शाम के समय वहाँ के मोस्टली लोग छड़ पीकर, अर्थात नशीला पदार्थ है जिसे पीकर अपने होश हवास खो देते थे। इस तरह की मनोवृत्ति के कारण लेखक को रहने का उचित स्थान नहीं मिला, उन्हें सबसे गरीब के झोपड़े में ठहरना पड़ा। आगे समझ बेटा? देखिए, पहली बार जब लेखक भिखमंगे के वेश में गया तो उसे रहने के लिए अच्छी जगह मिली, लेकिन दूसरी बार जब सूट बूट में घोड़े पर सवार होकर गया तो ठहरने के लिए उचित स्थान नहीं मिला। क्यों? पहली बार मिलने का कारण तो ये था, साथ मित्र था सुमति, सुमति के वहाँ बहुत अधिक यजमान थे। और दूसरी बार जब लेखक गया तो अकेला गया था, और वहाँ क्या था, शाम के समय पहुँचे थे और शाम के समय वहाँ के लोग अक्सर छड़ पीकर मस्त रहते हैं। तो छड़ एक नशीला पदार्थ था जिसे पीकर लोग नशे में मस्त रहते हैं तो उन्हें एक गरीब के झोपड़े में रहने को स्थान मिला। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है, उस समय तिब्बत में हथियार का कानून न रहने के कारण यात्रियों को किस प्रकार का भय बना रहता था? देखिए, मैंने आपको बताया, लेखक की ये यात्रा <clears throat> लेखक की यात्रा के समय सन उन्नीस सौ उनतीस तीस तिब्बत में हथियार का कानून नहीं था। जैसे कि आपको पाठ में समझाया गया, लेखक ने ये यात्रा कब की थी? उन्नीस सौ उनतीस और तीस में। और उस समय क्या था? लेखक ने उन्नीस सौ उनतीस तीस में ये यात्रा की थी। तिब्बत में हथियार का कानून नहीं था। हथियार का कानून नहीं था तो वहाँ लोगों को किसी तरह का कोई भय नहीं था। वहाँ के लोग बंदूक और पिस्तौल को भी लाठी की तरह लिए फिरते थे। वहाँ पर अनेक निर्जन स्थान थे जहाँ न पुलिस का और न ही खुफिया विभाग का प्रबंध था। वहाँ पर डाकू किसी को भी आसानी से मार देते थे, इसलिए यात्रियों को हत्या और लूट मार का भय बना रहता था। समझ आया? सेकंड क्वेश्चन है, सॉरी थर्ड क्वेश्चन है, लेखक लड़कोर के मार्ग में अपने साथियों से किस कारण बिछड़ गया था? क्या कारण था कि लेखक अपने साथियों से मार्ग में बिछड़ गया था? लड़कोर के मार्ग में लेखक अपने साथियों से इस कारण बिछड़ गया था कि उसका घोड़ा मंद गति से चल रहा था। जो लेखक को जो घोड़ा मिला था वो घोड़ा मंद गति धीरे धीरे चल रहा था। जब लेखक उस पर जोर देता तो वह और भी सुस्त हो जाता था। अगर लेखक जोर जबरदस्ती करना भी चाहता कि ये घोड़ा जल्दी चले तो वो और ज़्यादा सुस्त हो जाता था। एक जगह दो रास्ते निकल रहे थे, दाएँ और बाएँ, ठीक है, और लेखक गलत रास्ते पर डेढ़ दो मील चला गया और फिर पता चला कि जिस रास्ते पर लेखक आ गया वो रास्ता क्या है, गलत है। फिर लौटकर वही सी उसी रास्ते पर चला जिससे वह पिछड़ गया था, इस कारण वह पिछड़ गया था। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट, लेखक का जो घोड़ा था वो बड़ा सुस्त था था धीरे धीरे चल रहा था। दूसरी बात, लेखक मार्ग में रास्ता भी भूल गया था। एक साइड ऐसी थी जहाँ दो रास्ते निकल रहे थे। अब नई जगह आप जा रहे हो, वहाँ के बारे में कुछ पता नहीं, तो अनुमान से ही आप जिस रास्ते पर चल दिए, डेढ़ दो किलोमीटर आगे चल दिए। सोचो घोड़ा एक तो धीरे धीरे चल रहा है, एक डेढ़ दो किलोमीटर गलत जगह पे आप पहुँच गए, फिर वापस डेढ़ दो किलोमीटर चलकर उसी मेन जगह पर आए जहाँ से चले थे, और फिर वहाँ से दूसरे रास्ते पर चले, तो स्वाभाविक सी बात है कि आप लेट हो गए ही हो गए। इस कारण लेखक अपने साथियों से बिछुड़ गया था। ठीक है बेटा, क्वेश्चन नंबर <clears throat> फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन है, लेखक ने शेखर विहार में सुमति को उनके यजमानों के पास जाने से रोका, परंतु दूसरी बार रोकने का प्रयास क्यों नहीं किया? देखिए, पहले लेखक ने शेखर विहार में सुमति लेखक का मित्र था, उसको उसने कहा कि मैं अपने यजमानों से मिलने चला जाऊँ, तो लेखक ने जाने के लिए अनुमति नहीं दी, परमिशन नहीं दी, परंतु दूसरी बार लेखक ने उसे रोकने का भी प्रयास नहीं किया। क्या कारण था, किस कारण से? देखिए, सुमति आसपास के गाँव में गंडे बांटने जाता था, ठीक है, जो जल्दी वापस नहीं आता था, जहाँ वो जाता था वहाँ समय लगाकर आता था, इसलिए लेखक ने उसे यजमानों के पास जाने से रोका। परंतु दूसरी बार लेखक को शेखर विहार के एक मंदिर में बुद्ध वचन बुद्ध वचन अनुवाद की 103 पोथियाँ मिली। लेखक को उनका अवलोकन एवं अध्ययन करने के लिए समय की ज़रूरत थी, इसलिए एकांत ज्ञान अर्जन, ज्ञान प्राप्त करने की दृष्टि से लेखक ने सुमति को रोकने का प्रयास नहीं किया। पहले देखिए, लेखक ने सुमति को इसलिए रोकना चाहा कि लेखक को पता था ये जहाँ भी जाते हैं वहाँ समय अधिक लगाएँगे, उनके बहुत सारे यजमान हैं, वो अपने यजमानों को गंडे बांटने जाएँगे और मैं यहाँ अकेला रह जाऊँगा। लेकिन दूसरी बार लेखक ने इसलिए परमिशन दी कि लेखक को <clears throat> लेखक को बुद्ध वचन अनुवाद की वहाँ एक मंदिर में एक सौ एक सौ तीन पोथियाँ मिल गई थी। तो एक पोथी पंद्रह पंद्रह किलो के बराबर की थी। तो लेखक चाह भी रहा था कि मैं <clears throat> इन पोथियों को पढ़ूं और इनसे ज्ञान अर्जन करूं, ज्ञान प्राप्त करूं, इसलिए लेखक ने दूसरी बार सुमति को जाने से नहीं रोका। ठीक है, नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन है, अपनी यात्रा के दौरान <clears throat> दौरान लेखक को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? लेखक ने उन्नीस सौ उनतीस में ल्हासा की जब यात्रा की, ल्हासा तिब्बत की राजधानी है, तो <clears throat> लेखक को मार्ग में किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था? मार्ग में कौन कौन सी कठिनाइयाँ आई जिनका लेखक को सामना करना पड़ा? <clears throat> अपनी यात्रा के दौरान लेखक को निम्नलिखित कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ऊँचे डाढ़ों और बीहड़ एवं उबड़ खाबड़ रास्तों पर उसे तेज धूप में यात्रा करनी पड़ी। ऊँचे रास्तों में, उबड़ खाबड़ रास्तों में तेज धूप में लेखक को यात्रा करनी पड़ी। सेकंड पॉइंट, ऐसे निर्जन स्थानों से गुजरना पड़ा जहाँ डाकू बिना बात खून कर देते थे। हथियार का कानून न होने से डाकुओं का भय रहता था, क्योंकि जैसे कि आपको बताया सन उन्नीस सौ उनतीस की बात है, उस समय तिब्बत में हथियार का कोई कानून नहीं था और हथियार का कानून न होने के कारण लोग अपने हाथ में बंदूक और पिस्तौल लिए घूमते थे। तो लेखक को, जब ये लेखक तिब्बत की यात्रा कर रहा था, उस समय लेखक को कई ऐसे निर्जन स्थानों से भी गुजरना पड़ा जहाँ डाकुओं का भय था। डाकू कभी भी खून कर देते थे। हथियार का कोई कानून नहीं था तो डाकुओं का डर बना रहता था। नेक्स्ट, लेखक जब यात्रा कर रहा था तो उसको जो घोड़ा मिला था वो मंद गति से चल रहा था, धीरे धीरे चल रहा था, इसलिए लेखक मार्ग में अपने साथियों से बिछड़ गया था। वापस आते समय अपना सामान स्वयं पीठ पर लादकर पैदल यात्रा करनी पड़ी थी। गए किस पे थे? घोड़ों पर, और जब वापसी उतरे तो पैदल। समझ आ गया? अपनी यात्रा के दौरान लेखक को किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। <clears throat> नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रस्तुत यात्रा वृत्तांत के आधार पर बताइए कि उस समय तिब्बती समाज कैसा था। तिब्बती समाज लेसन की स्टार्टिंग में ही आया बेटा। देखिए, लेखक ने सन उन्नीस सौ उनतीस तीस में तिब्बत की यात्रा की थी। लेखक कौन है? पाठ के लेखक कौन थे? राहुल सांकृत्यायन। ठीक है, कब लेखक ने ये यात्रा की थी? सन उन्नीस सौ उनतीस और तीस में। कहाँ की यात्रा की थी? तिब्बत की यात्रा की थी। उस समय वहाँ स्त्रियों में पर्दा प्रथा नहीं थी। वहाँ की स्त्रियाँ अपरिचित यात्रियों के लिए चाय बनाकर सेवा सहायता कर दिया करती थी। वहाँ के लोग शाम को छड़ पीकर नशे में मस्त रहते थे। धार्मिक प्रवृत्ति के कारण वहाँ के लोग बोध गया के कपड़े से बने गंडे धारण करते थे। समाज में छुआछूत, जाति पाति की कुप्रथाएं नहीं थी। <clears throat> खुफिया विभाग या पुलिस का पूरा इंतजाम नहीं था। इस कारण अपराध वृत्ति भी प्रचलित थी। लोग लाठी की भांति अपनी बंदूक लिए घूमते रहते थे। अधिकांश मठों का जमीन आदि पर कब्जा था। भिक्षुक जागीर के लोगों में राजा के सम, समान सम्मान पाता था। जागीरदारों को मजदूर बेगार में मिल जाते थे। बुद्ध और उनसे संबंधित वस्तुओं को महत्व दिया जाता था। देखिए, तिब्बती समाज उस समय कैसा था। पर्दा प्रथा नहीं थी, जाति पाति, छुआछूत, ऊंच नाच, किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं था और लोग हथियार का कानून नहीं था। वहाँ पे लोग बंदूक ऐसे ही हाथ में लिए घूमते रहते थे, लेकिन <clears throat> बंदूक लिए घूमते रहते थे। और दूसरा क्या था, अधिकांश मठों का जमीन आदि पर कब्जा था। ठीक है, समझ आ गया बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैं अब पुस्तकों के भीतर था। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा वाक्य का अर्थ बतलाता है? मैं अब पुस्तकों के भीतर था। लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम गया था। देखिए अपना क्वेश्चन है, मैं अब पुस्तकों के भीतर था। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा इस वाक्य का अर्थ है? इसका क्या अर्थ है जो ये वाक्य दिए गए, कौन सा ऑप्शन सही है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन वन, लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम गया था।
सेकंड ऑप्शन, लेखक पुस्तकों की सेल्फ के भीतर चला गया था। थर्ड ऑप्शन, लेखक के चारों ओर पुस्तकें ही थी। फोर्थ ऑप्शन, पुस्तक में लेखक का परिचय और चित्र छपा था। <clears throat> तो आंसर होगा ऑप्शन वन, लेखक पुस्तकें पढ़ने में रम गया था। ठीक है बेटा, ये आपके एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस थे वो मैंने आपको समझा दिए। अब इसके बाद एक्स्ट्रा रचना और अभिव्यक्ति के क्वेश्चंस देखिए। क्वेश्चन नंबर एट, सुमति के यजमान और अन्य परिचित लोग लगभग हर गांव में मिले। इस आधार पर आप सुमति के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का चित्रण करेंगे? क्वेश्चन नंबर एट है बेटा, देखिए, सुमति के यजमान और अन्य परिचित लोग लगभग हर गांव में मिले। इस आधार पर आप <clears throat> सुमति के व्यक्तित्व की किन विशेषताओं का चित्रण कर सकते हैं? <clears throat> देखिए, सुमति के जो यजमान थे, सुमति को बहुत अधिक मान सम्मान देते थे, बहुत अधिक यजमान थे, सब सुमति से मिले। तो इससे उनके व्यवहार की किन विशेषताओं का पता चलता है? किसके व्यवहार की? सुमति के व्यवहार की। <coughs> पॉइंट वन, मिलनसार स्वभाव। सुमति मिलनसार स्वभाव का था, हर किसी का ध्यान रखकर उनसे अपनत्व रखता था। ठीक है, सेकंड पॉइंट, सेकंड उसका गुण धार्मिक विचारक। सुमति बौद्ध धर्म में आस्था रखने वाला था। उसके यजमान दूर दूर तक अनेक गांवों में फैले हुए थे। वह उन्हें बोध गया से लाए गए गंडे देता था। यजमान उसका धर्म गुरु की तरह सम्मान करते थे। धार्मिक विचारक था, तभी लोग उसे गुरु के समान उसका सम्मान करते थे। वो बोध गया से लोगों को गंडे लाकर देता था। ठीक है, और बौद्ध धर्म में आस्था उनकी बहुत अधिक थी। फिर लालची, वह तीर्थ यात्रा का प्रसाद बांटने के बहाने नकली गंडों को भी बोध गया के कपड़ों से बनाकर यजमानों को बांटता था और उनसे दक्षिणा पाता था। वह ये सब दक्षिणा के लालच से करता था। <clears throat> एक स्वभाव क्या बताया? लालची। देखिए, मिलनसार स्वभाव, धार्मिक विचारक और लालची, ये सुमति के व्यक्तित्व की विशेषताएं थी। Next question number nine, ninth question है, हालांकि उस वक्त मेरा वेश ऐसा नहीं था कि उन्हें कुछ भी ख्याल करना चाहिए था। उस वक्त के अनुसार हमारे आचार व्यवहार के तरीके वेशभूषा के आधार पर तय होते हैं। आपकी समझ से यह उचित है अथवा अनुचित, विचार व्यक्त कीजिए। देखिए, <clears throat> यह कथन पूर्ण रूप से सत्य है कि हम किसी के अच्छे पहनावे को देखकर उसका मान सम्मान करते हैं, परंतु फटे पुराने कपड़ों को देखकर उसका जरा भी सम्मान नहीं करते। लेखक भिखमंगे के वेश में यात्रा कर रहा था, इसलिए उसे यह अपेक्षा नहीं थी कि शेखर विहार का भिक्षुक उसे सम्मान पूर्वक देखेगा। लेकिन व्यवहार और वेशभूषा के आधार पर किसी का सम्मान या अपमान करना सर्वथा अनुचित है। वस्तुत वेशभूषा की अपेक्षा सादा जीवन, उच्च विचार को महत्व देना उचित रहता है। महात्मा गांधी, ईश्वर चंद, विद्यासागर, प्रेमचंद आदि साधारण वेशभूषा पहनने वाले थे, परंतु उनका व्यक्तित्व महान था और सब उनका सम्मान करते थे। अर्थात व्यक्ति का सम्मान उसकी वेशभूषा से नहीं होता, बल्कि उसके व्यवहार से किया जाता है। व्यवहार अच्छा होना चाहिए, सादा सादा जीवन, उच्च विचार होने चाहिए। और ये कुछ उदाहरण दिए, जैसे गांधी जी, ईश्वर चंद, विद्यासागर, ठीक है, प्रेमचंद, इनका बहुत अधिक सम्मान था सम्मान था, परंतु इन, इनकी वेशभूषा से नहीं, वेशभूषा तो इनकी बिल्कुल साधारण रहती थी, बल्कि इनका जो जीवन था वो सादा जीवन और उच्च विचार रखने वाले ये व्यक्ति थे। तो हम ये कह सकेंगे कि व्यक्ति की पहचान उसके वस्त्रों, वेशभूषा के आधार पर तय नहीं की जा सकती, बल्कि उसके गुणों के आधार पर डिपेंड करती है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ, यात्रा वृत्तांत के आधार पर तिब्बत की भौगोलिक स्थिति का शब्द चित्र प्रस्तुत करें। वहाँ की स्थिति आपके राज्य शहर से किस प्रकार भिन्न है? यात्रा वृत्तांत के आधार पर तिब्बत की भौगोलिक स्थिति के बारे में बताइए। देखिए, हिमालय पर्वत शिखरों से घिरा तिब्बत ऊँचा पठारी भूभाग है। वहाँ पर बर्फीले श्वेत शिखर तथा वनस्पतियों से रहित घाटियाँ, डाढ़े में एक का निर्जन क्षेत्र, वहाँ पर आवागमन के गिने चुने मार्ग और साधन है। तिब्बत की जलवायु विचित्र है। दिन में भी सर्दी का प्रकोप रहता है, परंतु धूप इतनी तेज पड़ती है कि वहाँ की धूप सहन नहीं होती। वहाँ रास्ते चढ़ाई और उतराई के हैं जो ऊबड़ खाबड़ हैं। कुछ भागों में खेती होती है। सारी भूमि जमींदारों में बटी हुई है। जमीन पर मठों का अधिकार है। जागीरदारी को बेगार के मजदूर मिल जाते हैं। हमारा राज्य राजस्थान उष्ण जलवायु का है। इसके पश्चिम भाग में विशाल मरुस्थल है। पूर्वी एवं दक्षिण में खेती होती है। राजस्थान का भूभाग तिब्बत की भौगोलिक स्थिति से सर्वथा भिन्न है। हमारे राजस्थान की भौगोलिक स्थिति और तिब्बत की भौगोलिक स्थिति में बहुत अधिक अंतर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है।
आपने भी किसी स्थान की यात्रा अवश्य की होगी। यात्रा के दौरान कुछ अनुभवों को लिखकर प्रस्तुत कीजिए। तो देख, देखिए बेटा, इस क्वेश्चन को आप लोग अपने आप लिखेंगे कि आपने कभी कहीं किसी जगह की यात्रा की होगी, उस यात्रा के दौरान क्या क्या आपने अनुभव किया। जैसे लेखक ने अपने इस पाठ में ल्हासा की ओर या पाठ में लेखक ने तिब्बत की यात्रा की, तो लेखक ने अपने अनुभवों को पूरे इस पाठ में लिखा, कहाँ कहाँ गए, क्या क्या देखा, क्या क्या अनुभव किया, कैसा घोड़ा था, वहाँ की भौगोलिक स्थिति कैसी थी, वहाँ की सामाजिक स्थिति कैसी थी, ठीक है, ये सब लेखक ने जैसे हमें बताया, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ को आपको अपने आप करना है, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बेटा, बस इसमें आपको बेटा यही इलेवन तक ही कराऊंगी, ठीक है बेटा। ये इलेवन तक क्वेश्चन आप कर लेना। नेक्स्ट डे मैं आपको इसकी पीडीएफ सेंड कर दूंगी। अभी आप इस वीडियो को सुनना, सभी आंसर्स को अच्छे से समझना और कोई भी डाउट हो बेटा अपने डाउट को क्लियर ज़रूर करना और पीडीएफ वो वीडियो को ध्यान से सुनना, ठीक है बेटा। किसी भी तरह का कोई भी डाउट अपने मन में मत रखना। नेक्स्ट डे मैं आपको इनकी पीडीएफ सेंड कर दूंगी, फिर आप उसे होमवर्क में कर लेना। Okay, thank you.